नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 2 जनवरी 2023 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? तो पहला कथन है, पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्र को पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत कानूनी अधिकार प्राप्त है। दोस्तों, यह कथन एकदम सत्य है। दूसरा कथन है, माधव गाडगिल और कस्तूरी रंगन समिति ने पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्र के क्रियान्वयन से संबंधित हैं। यह भी कथन एकदम सत्य है। दोस्तों, यह दोनों समिति, माधव गाडगिल समिति और कस्तूरी रंगन समिति, पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्र के क्रियान्वयन से संबंधित है। दोस्तों, कस्तूरी रंगन समिति की रिपोर्ट में यही सिफारिश की गई थी कि नाजुक पारिस्थितिकी की रक्षा के लिए 37% पश्चिमी घाटों को पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया जाए। और दोस्तों, माधव गाडगिल समिति ने भी सिफारिश की थी कि सभी पश्चिमी घाटों को ईएसए के रूप में घोषित किया जाए। तीसरा है, सर्वोच्च न्यायालय ने निर्देश दिया है कि देश भर में प्रत्येक संरक्षित वन, राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य उनकी सीमांकित सीमाओं में से कम से कम एक किलोमीटर एक अनिवार्य पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र होना चाहिए। दोस्तों, यह कथन भी एकदम सत्य है, अतः उत्तर डी होगा, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया था कि कम से कम एक किलोमीटर होना अनिवार्य है। तो दोस्तों, ये इको सेंसिटिव जोन होता क्या है? यह इको सेंसिटिव जोन पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अनुसार घोषित किए जाते हैं। इन्हें राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना जो 2002 से 2016 इसमें सम्मिलित किया गया था। राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य जीव अभ्यारण्यों की सीमाओं के 10 किलोमीटर को इको फ्रेजाइल जोन या इको सेंसिटिव जोन के रूप में अधिसूचित किया जाना है। इस 10 किलोमीटर के नियम को सख्ती से लागू नहीं किया जाना है। दोस्तों, इको सेंसिटिव जोन में क्या अनुमति है, क्या प्रतिबंधित है? तो जो प्रतिबंधित गतिविधियां हैं जैसे वाणिज्यिक खनन, लकड़ी आदि का व्यावसायिक उपयोग, पेड़ों की कटाई, होटल और रिसोर्ट की स्थापना, प्राकृतिक जल का व्यावसायिक उपयोग, विद्युत केबलों का निर्माण, कृषि प्रणाली में भारी बदलाव, भारी प्रौद्योगिकी को अपनाना, कीटनाशकों का उपयोग, सड़कों का चौड़ीकरण, यह सब गतिविधियां प्रतिबंधित हैं। और अनुमत गतिविधियां क्या हैं? यानी चल रही कृषि या बागवानी प्रथाएं, वर्षा जल संचयन और जैविक खेती, यह अनुमति है। तो दोस्तों, यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि द हिंदू में आई हुई खबर है कि केरल में किए गए पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील क्षेत्र के मानचित्र के क्षेत्र सत्यापन की जो विशाल कवायद थी, एक निरर्थक कवायद के रूप में समाप्त हो जाएगी, क्योंकि राज्य सरकार ने पहले से ही ESZ मानदंडों को कमजोर करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय द्वारा रखे गए दो मानदंडों को पूरा करता है। तो दोस्तों, यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि राज्य ने पहले ही बफर जोन का उपग्रह सर्वेक्षण पूरा कर लिया है और ESZ के दायरे में मानव आवासों को बाहर करने के लिए छह महीने पहले ही केंद्रीय अधिकार प्राप्त समिति यानी सीईसी और केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय को स्थानांतरित कर दिया गया है। तो इस तरह से यहां पर आप देख सकते हैं, इससे संबंधित खबर है, इसे जरूर देखिएगा। अब बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा Deepfake शब्द का सर्वोत्तम वर्णन करता है? तो दोस्तों, यह सरल प्रश्न है, इसके बारे में हम लोग चर्चा भी कर चुके हैं। तो दिया गया है मीडिया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में गहराई से समाई हुई समाई हुई नकली खबरें, ये तो नहीं होगा। दूसरा है डीप वेब पर मिलने वाली छिपी हुई जानकारी जो अवैध गतिविधियों को सक्षम बनाती हैं, ये भी नहीं होगा। तीसरा है अति यथार्थवादी डिजिटल मिथ्याकरण के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई का उपयोग करके किया जाने वाला डिजिटल मीडिया हेरफेर, इसी को Deepfake तकनीक कहा जाता है। दोस्तों, Deepfake वीडियो में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकनीक व मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है। साधारणतया deep fake video neural network तकनीक पर निर्भर करता है। इसे ऑटो इनकोडर कहा जाता है और इस प्रक्रिया में इनकोडर एक इमेज को बहुत छोटे-छोटे सैंपल्स में तोड़ देता है जिनके बीच में बहुत कम अंतराल होता है और बाद में डिकोडर इन सैंपल्स को जोड़कर दोबारा इस इमेज को पुनः रिकंस्ट्रक्ट कर दिया जाता है। दोस्तों, Deepfake वीडियोस बनाने के लिए आपको सोर्स मतलब जिस व्यक्ति का आप नकली वीडियो बनाना चाहते हैं और जिस व्यक्ति पर यह वीडियो बनाई जाएगी, इन दोनों के बारे में आपको पर्याप्त डेटा इकट्ठा करना होगा। इसके बाद सॉफ्टवेयर की सहायता से दोनों इमेज को आप सुपर इंपोज करा करके एक नई इमेज बनाई जाती है और इन वीडियोज को विश्वसनीय बनाने के लिए जनरेटिव एडवर्सियल नेटवर्क यानी जीएएन का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, इससे संबंधित द हिंदू में आई हुई खबर है the danger of deep fake. क्या इसका खतरा हो सकता है भविष्य में? तो Deepfake से भविष्य में कई तरह के खतरे पैदा हो सकते हैं, जैसा कि इस तकनीक का प्रयोग करके किसी भी व्यक्ति का फेक वीडियो बनाया जा सकता है। यहां पर आप देख सकते हैं व्लादिमीर पुतिन साहब का फोटो है, तो यह देख सकते हैं कि इनका डीप इनका फेक वीडियो बनाया जा सकता है। इसमें किसी भी व्यक्ति के द्वारा किसी सेलिब्रिटी या पॉलिटिशियन का उनका छवि खराब करने के लिए Deepfake वीडियो बनाया जा सकता है। दोस्तों, कुछ दिन पहले आप लोगों ने भारत में भी देखा होगा कि दिल्ली के सांसद मनोज तिवारी का वीडियो वायरल हो रहा था, वो हरियाणवी में प्रचार कर रहे थे, जबकि उन्हें हरियाणवी आती नहीं है। तो इस तरह की घटनाएं इसी तरह से पुराने, यह 2017 में ही इसका सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। तो इस तरह से डोनाल्ड ट्रंप के मामले में भी चर्चा हुई थी, बराक हुसैन ओबामा के मामले में भी fake video, internet video viral हुआ था। तो इस तरह से यह भविष्य में यह बहुत ही खतरनाक सिद्ध हो सकता है। तो इससे कैसे बचें? तो अपनी फोटो और वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर ना करें। अगर आप अपना फोटो खींचते भी हैं तो ध्यान रखें कि अपना क्लोजअप फोटो इंटरनेट पे अपलोड ना करें। दूसरी बात यह है कि अपने अलग-अलग फोटोज को कभी भी सोशल मीडिया पर शेयर ना करें, क्योंकि डीप फेक वीडियो बनाने के लिए टारगेट की बहुत सारी अलग-अलग फोटो का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, आज तो डीप फेक आपके मोबाइल पर भी यूज किया जा सकता है, यानी अपने मोबाइल में आप प्रयोग कर सकते हैं। ज्यादातर लोग सेल्फी या किसी फोटो को लेते समय अपने मोबाइल में ब्यूटीफाई फीचर का प्रयोग करते हैं। तो इस फीचर की सहायता से आप अपने चेहरे की बिल्कुल जवाब बना सकते हो। इसके अलावा आप अपने चेहरे में आंखों के साइज को बढ़ा सकते हो। इतना ही नहीं, कुछ ऐप की सहायता से आप अपने चेहरे को जवान या बूढ़ा बना सकते हो। यह डीप फेक का ही एक उदाहरण है। अब बढ़ते हैं तीसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। यह महानदी और बंगाल की खाड़ी के संगम पर स्थित है। यानी महानदी कहाँ बहती है दोस्तों? तो यह उड़ीसा में बहती है, यानी उड़ीसा में बहती है और इसका उद्गम जो है छत्तीसगढ़ के सिहावा की पहाड़ी से होता है और इस तरह से उड़ीसा में इसका मुहाना है। तो दोस्तों यहाँ पर बात की जा रही, यहाँ पर बात की जा रही भारत के पूर्वी तट पर एक प्राकृतिक गहरे पानी के बंदरगाह की। तो हमने आपको दे दिया आइडिया कि ये उड़ीसा में बहती है, तो उड़ीसा में कौन सा बंदरगाह हो सकता है, किसके बारे में चर्चा की जा रही है? तो यह है पारादीप बंदरगाह। तो दोस्तों विशाखापट्टनम बंदरगाह वह आंध्र प्रदेश में है, भारत का डीपेस्ट पोर्ट है। हल्दिया बंदरगाह की बात की जाती है पश्चिम बंगाल में है, एक नदी बंदरगाह है। और काकीनाडा की बात की जाए तो यह भी दक्षिण में स्थित है विशाखापट्टनम के यह बंदरगाह। तो दोस्तों इस तरह से इन बंदरगाहों को प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों में बांटा जा सकता है। तो इससे संबंधित पीआईबी में आई हुई खबर है कि पारादीप बंदरगाह ने दिसंबर माह में रिकॉर्ड मासिक कार्गो संबंधी कार्य व्यापार दर्ज करते हुए वर्ष 2022 की शानदार विदाई की है। दिसंबर 2022 में कार्गो कार्य व्यापार 12.6 एमएमटी हुआ, जो अब तक का रिकॉर्ड है। तो यहां पर आप देख सकते हैं पश्चिमी तट के बंदरगाह, तो दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह, इसे पहले कांडला पोर्ट कहते थे। दोस्तों यह कांडला पोर्ट एक ज्वारीय पत्तन है और भी यहाँ छोटे-छोटे बंदले बंदरगाह हैं। यहाँ पर मुंद्रा देख सकते हैं, पोरबंदर है, फिर यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू पत्तन देख सकते हैं। यह मुंबई बंदरगाह के भार को कम करने के लिए बनाया गया था, आधुनिक सुख सुविधाओं से सुसज्जित है। इसी तरह से गोवा में मार्मुगाओ बंदरगाह है। इसी तरह से मंगलुरु पोर्ट, इसे पोर्ट सिटी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों इसी तरह से कोची बंदरगाह, इसे मसाला बंदरगाह कहा जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तूतीकोरिन बंदरगाह, जिसका नाम ओवी चिदम्बरनार हो गया है। इसी तरह से चेन्नई बंदरगाह सबसे पुराना बंदरगाह है। इसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं ना, काकीनाडा बताया था विशाखापट्टनम के दक्षिण में है, और ये पारादीप है, ये हल्दिया है, और कोलकाता बंदरगाह के भार को कम करने के लिए हल्दिया पोर्ट बनाया गया था। और दोस्तों तेरहवां सबसे बड़ा बंदरगाह यह पोर्ट ब्लेयर है, इसे भी याद रखेंगे। और यह देख सकते हैं ये पारादीप पोर्ट उड़ीसा में अवस्थित है। अब बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर, निम्नलिखित कथनों में से कौन से गलत हैं? तो पहला कथन है भारतीय विज्ञान कांग्रेस भारत में शोधकर्ताओं की वार्षिक सभा भारतीय विज्ञान संस्थान द्वारा आयोजित की जाती है। दोस्तों यह हर साल होती है, यह तो क्लियर है। 1914 में पहली बार यह आयोजित की थी, यह भी एकदम सही है। लेकिन यह भारतीय विज्ञान संस्थान द्वारा आयोजित नहीं की जाती। ISC is organised by Indian Science Congress Association, ये ध्यान रखेंगे, यानी यह भारतीय विज्ञान कांग्रेस एसोसिएशन के द्वारा आयोजित की जाती है, न कि भारतीय विज्ञान संस्थान। तो ऐसे में पहला कथन असत्य हो जाता है। दोस्तों यह दो ब्रिटिश रसायनज्ञों प्रोफेसर जे एल सीमोनसेन और प्रोफेसर पी एस मैकमोहन के मौलिक विचार की पहल है। यह कथन एकदम सत्य है। दोस्तों भारतीय विज्ञान कांग्रेस की पहली सभा 1914 में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी में आयोजित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता आशुतोष मुखर्जी ने की थी। यह भी कथन सही है। तो इसमें कह रहा है कि कौन से गलत हैं, तो केवल एक कथन गलत है, अतः उत्तर ए होगा। इससे संबंधित पीआईबी अन्य समाचार पत्रों में आई है कि हमारे प्रधानमंत्री 108वीं विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन करेंगे। दोस्तों इस बार की जो थीम है science and technology for sustainable development with women empowerment. तो यानी इस बार का भारतीय कांग्रेस का जो मुख्य विषय है वह है महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और तकनीक रखा गया है। तो कांग्रेस में इस बार सतत विकास, महिला सशक्तिकरण इसे हासिल करने में विज्ञान और तकनीक की भूमिका को लेकर चर्चा होगी। और दोस्तों महिलाओं पर विशेष फोकस किया जाएगा, यानी यह विज्ञान कांग्रेस में भाग लेने वाले सदस्य शिक्षण, रिसर्च और उद्योगों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने पर चर्चा करेंगे। और विज्ञान कांग्रेस में शामिल होने वाले सदस्य विज्ञान, तकनीक, इंजीनियरिंग और गणित, जिसे क्या कहते हैं एस टी ई एम, ध्यान रखेंगे science, technology, engineering and mathematics के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के तरीकों के साथ ही शिक्षा में उनके समान स्तर, रिसर्च के मौके और आर्थिक भागीदारी को बढ़ाने के तरीकों पर भी चर्चा होगी। दोस्तों, विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में महिलाओं के योगदान को सराहने के लिए एक विशेष कार्यक्रम भी तय है, जिसमें महिला वैज्ञानिकों का संबोधन होगा। इसके साथ ही कई अन्य कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाएगा। बच्चों के वैज्ञानिक रुचि जगाने के लिए बाल विज्ञान कांग्रेस को अलग से भी आयोजन किया जाएगा। वहीं किसान विज्ञान कांग्रेस के जरिए बायो इकोनॉमी का मंच मिलेगा तो युवाओं में कृषि के प्रति जागरूकता भी बढ़ेगी। दोस्तों, जनजातीय विज्ञान कांग्रेस का भी आयोजन इसके साथ ही होना तय है, जिसमें स्वदेशी ज्ञान प्रणाली और प्रथाओं को मंच मिलेगा। इसके साथ ही जनजातीय महिलाओं के सशक्तिकरण करने को लेकर इसमें फोकस किया जाएगा। तो यह ध्यान रखेंगे, इस बार का जो आयोजन हो रहा है वह पुणे में हो रहा है, यह भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं 2020 में आए हुए प्रश्न की ओर। यह प्रयोग तीन ऐसे अंतरिक्ष यानों को काम में लाएगा जो एक समबाहु त्रिभुज के आकार में उड़ान भरेंगे, जिसमें प्रत्येक भुजा एक मिलियन किलोमीटर लंबी है और यानों के बीच लेजर चमक रही होगी। कथित प्रयोग किसे संदर्भित करता है? वाइजर 2 या न्यू होराइजन्स या LISA पाथफाइंडर या Evolved LISA? तो दोस्तों इसमें उत्तर होगा Evolved LISA. तो LISA laser interferometer space antenna, तो यह अंतरिक्ष में एक लेजर इंटरफेरोमेट्रिक गुरुत्वाकर्षण तरंग वेधशाला है, जिसमें तीन अंतरिक्ष यान हेलियोस्ट्रिक ऑर्बिट में और मिलियन किलोमीटर लंबाई है। तो LISA पहली बार अंतरिक्ष से गुरुत्वाकर्षण ब्रह्मांड की खोज करने के उद्देश्य के लिए एक मिशन है। इसमें आठ यूरोपीय देशों Denmark, France, Germany, Italy, Netherland, Spain, Switzerland और यूके के साथ साथ कई अमेरिकी वैज्ञानिक शामिल हैं। तो दोस्तों यह LISA उन कक्षाओं के साथ बनाया गया है जो तीन उपग्रहों को उनके सम विषम त्रिकोणीय विन्यास को बनाए रखने की अनुमति देते हैं। और दोस्तों एक गुजरता हुआ गुरुत्वाकर्षण तरंग अंतरिक्ष यान के बीच उचित सापेक्ष दूरी को बदल देता है, जिसे प्रत्यक्ष अंतरिक्ष यान पर संसूचकों द्वारा महसूस किया जाएगा। दोस्तों आज के Fact of the Day में भारत और ऑस्ट्रिया संबंधों की चर्चा करेंगे, यानी India and Austria to sign migration and mobility agreement shore up ties. तो यहां पर देख सकते हैं हमारे देश के विदेश मंत्री जयशंकर दो देशों की यात्रा पर हैं। अब वह साइप्रस से ऑस्ट्रिया पहुंच गए हैं। तो दोस्तों फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम, जर्मनी और फिनलैंड के साथ इसी तरह के गतिशीलता समझौते के बाद भारतीय विदेश मंत्री जयशंकर की वियना यात्रा के दौरान सोमवार को ऑस्ट्रिया के साथ व्यापक प्रवासन और गतिशीलता साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर करेगा। और पिछले 27 वर्षों में पहली बार भारत के विदेश मंत्री ऑस्ट्रिया की पहली यात्रा पर गए हुए हैं और दोनों देशों के बीच 75 वर्षों के राजनयिक संबंधों की पृष्ठभूमि में ही 2023 में ही यह संभव हो सका है और दो देशों की अपनी आधिकारिक यात्रा के दूसरे चरण में साइप्रस से वो यहां पर पहुंचे हैं। दोस्तों, वह वियना में फिलहार्मोनिक ऑर्केस्ट्रा के कार्यक्रम में जाने से पहले चांसलर कार्ल नेहमल से मुलाकात की है। और दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रिया के बीच संबंध उन्नीस सौ उनचास से ही रहे हैं। ऑस्ट्रिया भारत का बहुत ही बड़ा समर्थक रहा है। ऑस्ट्रिया भारत को संयुक्त राष्ट्र संघ स्थायी सदस्यता के लिए भी मांग करता है। दोस्तों, 2005 में ऑस्ट्रिया के राष्ट्रपति की यात्रा, इसी तरह से हमारे राष्ट्रपति की 2012 में यात्रा, इसी तरह से विदेश मंत्री अभी पिछले वर्ष 2022 में ही आए थे वहां के ऑस्ट्रिया के। तो इस तरह से 2019 में कई मुद्दों पर दोनों देशों के बीच समझौता हुआ है। तो इस तरह से यहां देख सकते हैं कि भारत और ऑस्ट्रिया के बीच संबंध काफी पुराने हैं, उसी को देखते हुए हमारे देश के विदेश मंत्री गए हुए हैं और इस तरह से कई मुद्दों पर वहां पर समझौते हुए हैं। इससे पहले कई मुद्दों पर दोनों देशों के बीच समझौते हुए हैं, जैसे सड़क आधारभूत संरचना के क्षेत्र में तकनीकी सहयोग के लिए भारत सरकार के केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय तथा ऑस्ट्रिया के परिवहन नवाचार और तकनीकी मंत्रालय के बीच समझौता हो चुका है। तो इससे भारत और ऑस्ट्रिया के बीच लंबे समय से चले आ रहे मजबूत द्विपक्षीय संबंध अब देखेंगे और प्रगाढ़ होंगे। हमारे विदेश मंत्री वहां पर जाकर कई मुद्दों पर समझौते करेंगे। दोस्तों, मानचित्र में अगर देखा जाए तो ये ऑस्ट्रिया है, इसकी राजधानी वियना है और वो कहाँ है? यहाँ पर है। और दोस्तों, यह डैन्यूब नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय भी है। दोस्तों, आज के लिए पहला प्रश्न है, यूरोपीय देश ऑस्ट्रिया को किन किन देशों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? क्योंकि यह चर्चा में है, इस तरह के मैप बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, पश्चिमी घाट क्षेत्र भारत के कितने राज्यों में स्थित है? इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को देना है। और इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करता हूं। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।